हेलो दोस्तों, आरके मिक्स इंटर्टेन्मेंट चैनल पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपसे जनल नोलिज के 10 इंपोर्टेंट सवाल पूछूँगा। देखते हैं आप कितनों के सही जवाब दे पाते हैं। और हर कोश्चन के लिए आपके पास 10 सेगिंड होंगे। और अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को पॉस्ट कर सकते हैं। कोश्चन नमबर वन भारतिय पीम नरेंदर मोदी में किस सहर के लिए प्रोजेक्ट गंगा जल लौँच किया है। दा करेक्ट आंस्वर इस आगरा में। कोश्चन नमबर टू ई आई यू डेमोक्रेसी इंडेक्स 2018 में किस देश को सीर स्थान हासिल हुआ है। दा करेक्ट आंस्वर इस नार्वे कोश्चन नमबर थ्री खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2019 में किस राचे ने सबसे ज़्यादा मैडल यानि की 156 मैडल अपने नाम किये हैं। दा करेक्ट आंस्वर इस माराष्ट्र में। कोश्चन नमबर फोर बैसाखी त्वार किस दर्म के लोग मनाते हैं। दा करेक्ट आंस्वर इस सिख दर्म के। कोश्चन नमबर फाइफ बारत में अंग्रेजी सिख्षा किसने शुरू की थी। दा करेक्ट आंस्वर इस लोड मकाले ने। कोश्चन नमबर सिक्स अरब सागर की रानी किस थल को कहते हैं। दा करेक्ट आंस्वर इस कोचिन को। कोश्चन नमबर सेवन सार्क का मुख्याले कहां पर स्थित है। दा करेक्ट आंस्वर इस काठ मंडू में। कोश्चन नमबर एट आस्ट्रेलिया का राष्टे खेल कौन सा है। दा करेक्ट आंस्वर इस क्रिकेट। कोश्चन नमबर नाइन पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है। दा करेक्ट आंस्वर इस कराची। यह है टैन्थ और लास्ट कोश्चन प्याज काठने से आसु क्यों आते हैं। दा करेक्ट आंस्वर इस प्याज में लेवकाई मैटरी फैक्टर सिंथेसिज नामक एंजाइम पाया जाता है। इसलिए प्याज काठने पर हमें आसु आते हैं। अगर दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं कि आपने कितने सवालों के सही जवाब दिये हैं। और सब्सक्राइब बटन को दबा कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद। झाल